Hello everyone, welcome to Daksh online classes, class sixth English. आज हम एप्लीकेशन देखेंगे जो कि हमारी एक लीव एप्लीकेशन होगी। इसमें हमें अपने principal sir को एक लीव एप्लीकेशन लिखना है जिसमें हम अपना रीज़न यहाँ पे बता रहे हैं। सो स्टार्ट। इस एप्लीकेशन के बारे में एक बात और बता दें, जो एप्लीकेशन हम यहाँ आज देख रहे हैं इस, आ, इस वीडियो में, ये एप्लीकेशन आपकी क्लास सिक्स की जो ग्रामर बुक है उसके पेज नंबर 128 और 129 पर ऑलरेडी वहाँ पे दी गई है। बस यहाँ कुछ चेंजेस किए गए हैं जो कि जैसे कि स्कूल, स्कूल नेम, डेट और जो आपका नेम है वो कुछ चेंजेस हैं यहाँ पे किए गए हैं, बाकी बस सब कुछ यहाँ सेम है। अब हम अपनी इस एप्लीकेशन को स्टार्ट करते हैं। To the principal sir, Daksh international school, Gadarwara, date 19 November 2020, subject request for leave. यहाँ पे हमारा जो सब्जेक्ट है हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं किसके लिए, लीव के लिए, किससे, principal sir से। बट हमने पहले ही मेंशन कर दिया है ऊपर कि principal sir का वहाँ पे आ, उस, उस जगह पर लिखकर शुरू में कि टू द principal sir, तो हम यहाँ पे ये चीज़ नहीं लिखेंगे, ओनली रिक्वेस्ट फॉर लीव। एक चीज़ और जो कि फॉर्मल लेटर, ये एक फॉर्मल लेटर है क्योंकि हम इसे किसे लिख रहे हैं, principal sir को लिख रहे हैं ये, तो ये एक फॉर्मल लेटर होगा, ये एक इनफॉर्मल लेटर नहीं है, इसीलिए यहाँ पे अननेसेसरी चीज़ें जो कि और चीज़ें लिखी जाती हैं वो हम यहाँ पे ज़्यादा ऐड नहीं कर सकते। Dear sir, most humbly I beg to say that my grandmother is seriously ill. हम यहाँ पे अपने सर से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, मोस्ट हम्बली मीन्स हम यहाँ पे principal sir से कह रहे हैं कि सर जो मेरी मेरी आ, आ, मेरी एक मतलब जो माँ ग्रैंड मदर हैं वो बहुत ही ज़्यादा अभी सीरियस हैं। Okay, she is suffering from acute bron bronchitis. Okay, bronchitis जो कि एक क्या होता है, इसका मीन्स होता है an illness of the tubes leading to the lungs, जो कि श्वसन नलियों की बीमारी होती है, इसमें बहुत ज़्यादा खांसी चलती है। तो अभी हमारी जो मतलब जो एप्लीकेशन लिख रहा होगा उसकी जो ग्रैंड मदर है उनको ये ब्रोंकाइटिस की बीमारी है। My father जो कि अचानक से एकदम से बढ़ गई है। My father is not here as he is travelling on official tour. उनके फादर कहाँ हैं अभी जो एप्लीकेशन लिख रहा है, उनके फादर एक ऑफिशियल टूर पर गए हैं, मतलब एक आधिकारिक दौरे पर गए हैं जो कि अभी यहाँ पे नहीं है। There is nobody to look after her, और यहाँ पे और कोई भी नहीं है उनकी देखभाल करने को, किनकी, जो एप्लीकेशन लिख रहा है उसकी ग्रैंड मदर की। I I therefore request you to grant to grant me leave for three days starting today. अब यहाँ पे वो मेंशन कर रहा है जो एप्लीकेशन लिखने वाला है कि यहाँ पे वो अपने principal sir से इस चीज़ की रिक्वेस्ट कर रहा है कि वो उसे एप्ली जो लीव है थ्री डेज़ की वो देने का कष्ट करें, और ये जो डे है वो आज से ही स्टार्ट होंगे। Okay, I shall be highly obliged, और मैं आपका इस चीज़ के लिए हमेशा या बहुत बड़ा आभारी रहूँगा। Thanks your obediently. यहाँ जो एप्लीकेशन लिख रहा है उसका नाम आ जाएगा और नीचे ग्रेड सिक्स। सो इस एप्लीकेशन को आपकी आपको अपनी फेयर कॉपी के बैक साइड पीछे की तरफ लिख लेना है, जिससे आपको आने वाले टेस्ट में या फिर और भी चीज़ों में कोई प्रॉब्लम ना हो।